अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज हम Dahi phulki बनाएंगे। रमज़ान के लिए स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ मैं। घर पर ही हम बाज़ार जैसी बहुत ही आसानी से Dahi phulki बना लेंगे। तो Dahi phulki बनाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मेरे मोस्टली जो व्यूज़ आ रहे हैं वो नॉन सब्सक्राइबर्स से आ रहे हैं, तो अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो ये बिल्कुल फ्री होगा। तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो ये देखिए, बहुत ही आसानी से हम Dahi phulki बना लेंगे। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली फुल्की है ये। तो इस रमज़ान इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी और आपकी फुल्की कैसी बनी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने वन एंड हाफ़ कप दही ली है, वन टीस्पून मैंने भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने चाट मसाला लिया है, वन टीस्पून मैंने सॉल्ट लिया है, वन फोर टी स्पून मैंने रेड चिली पाउडर लिया है। आप चाहे तो ना डालें रेड चिली पाउडर को, और सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर लें। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं दही को फेंट लूँगी। फिर मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। दही को अच्छी तरीके से फेंट लेंगे और ये टू फिफ्टी एम एल पानी है जो मैंने इसमें डाला है। जो पानी है उसको फुल्कियाँ सोख लेंगी, फिर इसमें जो दही होगी वो बाकी रह जाएगी। तो देखिए ये टेक्सचर चाहिए हमें इसका। तो अभी हम सारे मसाले इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें काला नमक भी डाल दें, हाफ़ टी स्पून काला नमक और हाफ़ टी स्पून ये वाइट सॉल्ट। तो ये सब चीज़ें मिक्स हो गई हैं। यहाँ पर मैंने हाफ प्याज ली है, दो इसमें हरी मिर्च है, पुदीना है और हरा धनिया है। इनको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। और यहाँ पर हाफ कप मैंने इसमें बेसन लिया है, इसको अच्छी तरीके से छान लिया है। अब मैं इसमें पानी डालकर इसको फेंट लूँगी। पानी आप अपने ज़रूरत के अकॉर्डिंग डालें, हर बेसन अलग तरीके से पानी लेता है। तो यहाँ पर मैं इसको पाँच मिनट के लिए फेंट लूँगी। और यहाँ पर पाँच ही मिनट हो गए थे मुझे इसको फेंटते हुए। और अब मैं इसको चेक करूँगी। ये मैंने पानी लिया है और अब बैटर को मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। अगर बैटर इस तरह तैर रहा है तो इसका मतलब है कि ये बेसन अच्छी तरीके से फिट गया है। तो ये मैंने एक टीस्पून लहसुन लिया है, इसको बारीक काट लिया है मैंने। और एक टीस्पून इसमें मैंने कुटा हुआ ज़ीरा लिया है भुना हुआ, और हाफ टी स्पून इसमें सॉल्ट था, और वन फोर टी स्पून मीठा सोडा था इसमें, और वन फोर टी स्पून इसमें रेड चिली थी। और ये जो मैंने आपको इसमें कटी हुई चीज़ें दिखाई थी ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। कुछ मैंने इसमें से बचा ली है, लास्ट में गार्निशिंग के लिए रख ली है। तो अब इनको मिक्स करूँगी। यहाँ पर मैंने ऑयल को हीट कर लिया है, मीडियम फ्लेम पर इसको हीट किया है। इसका टेम्परेचर भी मीडियम ही रखना है। तो यहाँ पर मैं चेक कर रही हूँ कि यहाँ पर ऑयल हो गया था या नहीं। तो वो ऑयल हमारा गर्म हो गया था अच्छे से। फिर मैं इसमें फुल्कियाँ डाल रही हूँ।
फुल्कियाँ हमने स्मॉल साइज़ के डाल दी हैं क्योंकि बेसन में पहले ही हवा भरी हुई है और हमने इसमें मीठा सोडा भी डाल दिया है तो ये ज़्यादा फूल जाएंगी फिर। तो यहाँ पर हमने इनको दोनों तरफ से फ्राई कर लिया है। अब मैं इनको निकाल लूँगी। फुल्कियों को मैं मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करूँगी। अगर हमने इनको हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया तो ऊपर से तो ये काली हो जाएंगी, जल जाएंगी और अंदर से कच्ची रहेंगी। तो यहाँ पर मैं इन सभी को निकाल लिया है और अब गर्म ही मैं इनको दही में डाल दूँगी ताकि अच्छे तरीके से दही को अपने अंदर सोख लें। तो इनको अच्छे से डुबा दें दही में। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो जो कटी हुई चीज़ें मैंने बचाई थी, धनिया, पुदीना, प्याज, हरी मिर्च, वो मैं इसके ऊपर डाल दूँगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप देखना जो मैं कह रही हूँ वो बिल्कुल सच मिलेगा आपको। फुल्कियाँ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मिलेंगी। और यहाँ पर मैं भुना हुआ कुटा हुआ ज़ीरा डाल रही हूँ इसके ऊपर। तो इसको अब मैं हाफ एन आवर के लिए फ्रीज़ में रख दूँगी ताकि दही को सोख लें अपने। आप चाहे तो यहाँ पर इसमें ज़ीरे का तड़का भी लगा सकती हैं। तो हमारी फुल्कियाँ तैयार हो गई हैं। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।